हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम Ma History mhi 08 का लेसन सेवन पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे कृषि के उद्गम के बारे में। ये हमारा पार्ट टू रहने वाला है। पार्ट वन की वीडियो ऑलरेडी मैं डाल चुका हूँ। अगर अभी तक आपने वीडियो नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको mhi 08 के प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप वीडियो देख सकते हैं। पार्ट वन के अंदर हमने डिस्कस किया था नवपाषाणकालीन क्रांति के महत्वता के बारे में, इंपॉर्टेंस क्या है नवपाषाणकालीन क्रांति का, इसके बारे में हमने बात किया था। नवपाषाण को समझे तो नव मतलब होता है नया, पाषाण मतलब होता है पत्थर, नए पत्थरों का युग, नियोलिथिक एज भी जिसे हम बोलते हैं इंग्लिश के अंदर में। अब इस काल के अंदर में सबसे पहले कृषि की शुरुआत मानी जाती है। कृषि की शुरुआत इसी काल के अंदर में क्यों हुआ? क्योंकि इस काल तक आते आते जो मनुष्य था ना, औजारों का उपयोग सीख चुका था कि औजारों का उपयोग किस तरीके से किया जा सकता है, किस तरीके से बनाया जा सकता है। औजारों में जो सबसे ज्यादा परिवर्तन देखा गया इसी काल के अंदर में आकर देखा गया। जो आरंभिक औजार देखोगे तो काफी बड़े-बड़े हुआ करते थे, धारदार नहीं होते थे, ठीक है, वो पूरी तरह से कारगर नहीं होते थे। पर इस युग में आते आते, नवपाषाण तक आते आते औजारों, औजार जो थे बहुत हल्के होते चले गए। जानवरों के हड्डियों का उपयोग किया गया, अलग-अलग तरीके से औजार बनाया जाने लगा, जिसे खोदने के लिए, चीरने के लिए, फाड़ने के लिए अलग-अलग तरह के औजारों का यहाँ पे वेरिएशन हमें देखने के लिए मिल जाता है। मनुष्य के अंदर में औजारों का उपयोग और औजारों को बनाने को लेकर दक्षता भी देखने के लिए हमें मिलती है। इससे पहले कि अगर आप जीवन व्यापन को देखोगे तो मनुष्य का जो निर्भरता थी शिकार और संग्रहण के ऊपर हमें देखने के लिए मिलता है कि किस तरीके से मनुष्य संग्रहण और शिकार पर निर्भर रहता था। इस टाइम तक आते आते मनुष्य पशुपालन कर जैसे गतिविधियों में शामिल हो चुका था, ठीक है। साथ ही साथ एक जगह से दूसरी जगह चारण की खोज में घूमता था, खाना बदोश के तौर पे वो रहता था, घूमतू जीवन व्यतीत करता था। तो ये सब कुछ आपको इस काल में देखने के लिए मिल जाता है। और कृषि के शुरुआत के कारण से ही इस काल को क्रांतिकारी काल के तौर पर भी डिफाइन किया जाता है। पर कई सारे विद्वानों के अंदर में इसको लेकर मतभेद है कि क्रांतिकारी काल था या नहीं था। चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सेकंड पार्ट को अपने कवर करते हैं। सेकंड पार्ट जो हमारा आज का वीडियो रहने वाला है, जिसके अंदर हम बात करेंगे भारतीय उपमहाद्वीप के अंदर में प्राचीन कृषि प्रमाणों को लेकर। भारतीय उपमहाद्वीप के अंदर में किस प्रकार से हमें पता चलता है कि कृषि यहाँ पर हुआ था, प्राचीन प्रमाण कौन कौन से कृषि को लेकर क्या साक्ष्य मिले, इसके बारे में बात करेंगे। तो सर्वप्रथम देखा जाए तो पश्चिम एशिया के अंदर में हमें कृषि के रिलेटेड प्रमाण देखने के लिए मिलते हैं, आरंभ देखने के लिए मिलता है कि पश्चिम एशिया के अंदर में कृषि का आरंभ हुआ। पश्चिम एशिया से होते हुए इसका विस्तार आपको दक्षिण एशिया के अंदर में देखने के लिए मिलेगा और दक्षिण एशिया से होते हुए भारतीय उपमहाद्वीप तक कृषि का विस्तार होता है। जब आप भारतीय महाद्वीप उपमहाद्वीप की बात करते हो तो भारतीय उपमहाद्वीप के अंदर में हड़प्पा सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता, मोहनजोदड़ो के बारे में आपने सबने पढ़ा है और डिटेल में जाना है कि क्या होता है। तो सिंधु सभ्यता का ही एक पार्ट है। जब आपने हड़प्पा सभ्यता के विस्तार के बारे में पढ़ा होगा, फैलाव के बारे में पढ़ा होगा, तो आपने मेहरगढ़ के बारे में भी जरूर पढ़ा होगा। तो मेहरगढ़ के अंदर में सबसे पहले कृषि के रिलेटेड प्रमाण आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। कर्नाटक विश्वविद्यालय के एक पुरातात्विक प्रोफेसर हैं जिनका नाम है रवि कोरीसेटर करके उनका नाम है। तो रवि कोरीसेटर वो बताते हैं कि 8000, मतलब उनके टाइमिंग के अनुसार 8000 ईसा पूर्व के अनुसार में कृषि से रिलेटेड प्रमाण मिले होंगे कि करना जो ये मेहरगढ़ है, मेहरगढ़ के अंदर में 8000 ईसा पूर्व पहले कृषि किया जाता होगा। ये रवि कोरीसेटर का मानना है जो पुरातात्विक विभाग के थे कर्नाटक विश्वविद्यालय के अंदर।
ठीक है, अब यहाँ पे तो बात करें मेहरगढ़ के अंदर में कौन कौन से फसलों के साक्ष्य मिले, कौन कौन से कृषि से रिलेटेड साक्ष्य मिले, तो यहाँ पे चावलों की कृषि के प्रमाण देखने के लिए नहीं मिलते हैं। उसके अलावा गेहूं और जौ जैसे साक्ष्य आपको देखने के लिए मिलेंगे कि गेहूं और जौ जैसे प्रमाण यहाँ पे थे कि इनका पैदावार किया जाता था, इनकी खेती की जाती थी। अब देखो चावलों के यहाँ पे साक्ष्य क्यों नहीं मिलते और बेलन घाटी या बोलन घाटी के अंदर में ही क्यों मिलते हैं, तो बोलन घाटी का जो क्षेत्र है ना वो नदी के किनारे वाला क्षेत्र है, नदी के किनारे वाला, जिसके कारण से क्या होता था यहाँ पे जो जल की उपलब्धता बहुत अच्छी होती थी, ठीक है, सिंचाई की उपलब्धता बहुत अच्छी मात्रा में होती थी, जिसके कारण से यहाँ पे चावल की खेती करना आसान रहता था। तो यहाँ पर चावल का प्रमाण देखने के लिए मिलता है बेलन घाटी के अंदर में, जबकि मेहरगढ़ के अंदर में नहीं मिलता है। जो भी स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहा है तो उनको पता होगा कि अगर वो किसी ऐसी फैमिली से बिलोंग करते हैं जिनके घर में खेती की जाती होगी, उनके पापा या कोई उनके गांव में फार्मर है, तो उनको पता होगा कि चावल की खेती के लिए जो धान की खेती होता है उसके लिए बहुत ज़्यादा जल की उपलब्धता चाहिए होता है, पानी की उपलब्धता चाहिए होता है, सिंचाई की मात्रा हमें ज़्यादा रखनी होती है, जिसके कारण से नदी के जो आसपास का क्षेत्र होता है वो बहुत ज़्यादा उपयोगी माना जाता है। सबसे ज़्यादा जो चावल होते हैं ना वो वेस्ट बंगाल में होते हैं, और ये माना जाता है ना आज के अगर आप देखोगे 2023 के हिसाब से देखोगे ना तो बंगाल के अंदर में जितना चावल होता है ना वो तीन स्टेट्स का मिलाकर अकेले बंगाल भरपूर पूर्ति करता है, चावल की पैदावार करता है, ठीक है, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा ना पानी वाला क्षेत्र है, ठीक है, एक तो निचला क्षेत्र पड़ता है, गंगा जी भी उधर जाके बह के निकल रही है, तो उसके कारण से वहाँ पर ना सबसे ज़्यादा जल की उपलब्धता हमें देखने के लिए मिलती है। चलिए अगले स्लाइड पर चलते हैं और डिटेल में समझते हैं। अगले स्लाइड के अंदर में देखें तो बलूची क्षेत्र, बलूची क्षेत्र क्या है, तो बलूचिस्तान को बलूची क्षेत्र कहा जाता है। यहाँ पर कृषि और पशुओं को पालने की शुरुआत से संबंधित पुरातात्विक उत्खननों के अंदर में साक्ष्य देखने के लिए मिल जाते हैं। पुरातात्विक उत्खनन क्या, जब खुदाई की गई बलूची क्षेत्र के अंदर में तो समझ में आया लोगों को, जो पुरातत्व विभाग के लोग थे उनको समझ में आया कि कृषि और पशुपालन का यहाँ पे शुरुआत हुआ होगा, यहाँ पे भी पशुपालन किया जाता होगा, कृषि की जाती होगी, इसके प्रमाण देखने के लिए मिलते हैं। बलूचिस्तान में कांची के मैदान को ऐसे अनेक लाभ प्राप्त थे और ऐसे अनेक सुविधाएं प्राप्त थी जिससे उस क्षेत्र में प्रारंभिक कृषि अर्थव्यवस्था का उदय हुआ। अब देखो यहाँ पे ना जैसे नॉर्मली ये रहता है कि भाई मेहरगढ़ के अंदर में ही क्यों खेती की जाने लगी, ठीक है, बेलन जो घाटी थी वहां पे बेलन या बोलन घाटी के अंदर में ही चावल की खेती क्यों की जाने लगी, बलूची क्षेत्र के अंदर में ही कृषि या पशुओं का पालन क्यों किया जाने लगा। तो सबसे मेन चीज़ क्या होता है कि भैया वहाँ का आसपास का एनवायरनमेंट कैसा है ये मैटर करता है, ठीक है, वो किस प्रकार का जियोग्राफिकली किस प्रकार की कंडीशन है वहाँ की वो भी मैटर करता है, ठीक है। अगर मान लो सूखा पड़ रहा है तो सूखा पड़ रहा है तो वहाँ पे जाकर कौन रहेगा, कौन क्या करेगा। अगर वहाँ पे हरियाली जमीन है, मैदानी इलाका है जहाँ पे कृषि संभव है, जहाँ पे भोजन आसानी से मिल सकता है, उसी जगह पे वो विकास देखने के लिए मिलेगा ना, ठीक है। तो ये चीज़ें रहती हैं। तो जो बलूचिस्तान का जो क्षेत्र था ना, कांची के मैदान, जहाँ पर ये सारे कृषि से रिलेटेड प्रमाण या पशु से रिलेटेड प्रमाण मिले, वो क्षेत्र अर्थव्यवस्था की दृष्टि से देखो या प्रारंभिक कृषि से दृष्टि से देखो या उसके आसपास का जो मैदानी क्षेत्र था ना, वो बहुत सारी सुविधाओं सुविधाएं से लैस था, चाहे पानी की उपलब्धता की बात करो, उपजाऊ भूमि की बात करो, जिसके कारण से इस क्षेत्र के अंदर में इन चीज़ों का उदय देखने के लिए मिल जाता है और एक आर्थिक तौर पर भी इसका उदय यहाँ पे माना जाता है। अब देखो अगर ज़्यादातर जो नगरों का विकास हुआ ना, बड़े बड़े नगर या शहरों की बात करते हो ना, वो नदी के किनारे ही विकास हुआ।
नदी के किनारे विकास हुआ, मैदानी क्षेत्र सबसे ज्यादा उपजाऊ क्षेत्र माने जाते हैं। इसके रीजन क्या है? तो नदी के किनारे विकास किनारे विकास होने के दो रीजन रहते हैं। पहला रीजन तो रहता है कि जल की उपलब्धता, मनुष्य को जीवन जीने के लिए पानी का बहुत ज्यादा जरूरत है, यह सबको पता है। तो अगर पानी के आसपास के क्षेत्र में मनुष्य रह रहा है तो आसानी से जीवन जी सकता है। साथ ही साथ भोजन के लिए भी उसकी निर्भरता जल पर रह सकती है, क्योंकि मछली पकड़कर खा सकता है, ठीक है। तो एक मतलब मेन सोर्स के तौर पे। और अगर मान लो भोजन के लिए मछली नहीं पकड़ रहा है तो जो आसपास का जो जंगली इलाका क्षेत्र होगा ना, वहाँ के जानवर भी पानी पीने के लिए नदी के पास में ही आएंगे, तो जिसके कारण से वो यहाँ पे इनका शिकार भी कर सकता है। डिस्कवरी पे आपने देखा होगा ना कि जंगल के वो नदी के किनारे वो आस लगाकर बैठ जाते हैं कि भैया अब तो आएगा जानवर, उसको हम यहीं पे मारेंगे, शेर वहाँ पे मतलब घात लगाकर बैठा रहता है। तो सेम स्ट्रेटेजी यहाँ पे हम बात करते हैं। साथ ही साथ नदी के किनारे जो नगरों का विकास क्यों होता है, तो भैया ये नदी जो होता है ना वो सबसे बड़ा संचार का माध्यम बनता है। आज के समय में आपके पास फ्लाईओवर है ना कि यमुना एक्सप्रेस पे पकड़ा, डायरेक्ट एक जगह से दूसरी जगह कम टाइम में पहुंच गए, मेट्रो पकड़ लिया एक जगह से दूसरी जगह चले गए। पर जो आप जब आप प्रारंभिक टाइम की बात करते हो, आरंभिक टाइम की प्रारंभिक टाइम की बात करते हो, स्टार्टिंग के डेज की बात करते हो, तो उस टाइम में तो फ्लाईओवर नहीं थे ना, यमुना एक्सप्रेस नहीं था, नेशनल हाईवे नहीं था, तो उस टाइम पे जल को ही संसाधन का मेन मार्ग माना जाता था कि जल से ही एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके कारण से भी इन चीज़ों का उदय हुआ। और जल के जो क्षेत्र का जो उपजाऊ भूमि रहती है ना, इसका मेन रीजन रहता है कि जल के साथ में जलोढ़ मृदा आती है, जो उपजाऊ मृदा आती है ना, जलोढ़ मृदा आती है, नदी के किनारे का जो क्षेत्र होता है ना, ऊपर से बहाकर पहाड़ों से उपजाऊ भूमि, उपजाऊ मिट्टी लेकर आती है, जो मैदानी इलाकों में फैल जाता है और वो सबसे ज़्यादा उनको उपजाऊ बनाती है, जिसके कारण से अच्छी फसल होती है। बलूचिस्तान के बंजर श्रेणियों के मध्य छोटी छोटी घाटियां में पहाड़ियों से आती नदियों द्वारा लाई गई उपजाऊ जलोढ़ से उन भूखंडों की सिंचाई करना आसान हो। अब देखो जो बलूचिस्तान का क्षेत्र है ना, वो बंजर श्रेणियों के अंदर में आता है, पर यहाँ की खास बात क्या है कि छोटी छोटी घाटियां हैं, छोटी छोटी घाटियां हैं पहाड़ियों से रिलेटेड, ठीक है, और नदियां उनके यहाँ से बहती है। और बहने के साथ साथ क्या होता है कि जब वो पहाड़ियों के घाटियों से जब नदी बहती है ना, तो बहुत सारी उपजाऊ जलोढ़ मृदा लेकर आती है। जलोढ़ मृदा क्या होता है, जो जलमर जल में बहकर आई हुई मृदा होती है ना, मिट्टी होती है, उसको जलोढ़ मृदा कहते हैं। और उस मिट्टी के अंदर में उपजाऊपन बहुत ज्यादा होता है, ठीक है, उर्वरकता शक्ति बहुत ज़्यादा होता है, उसके अंदर में कुछ भी चीज़ बोया जाता है तो बहुत आसानी से उग सकता है, ये चीज़ देखा जाता है। और इन नदियों के कारण से ना सिंचाई करना भी आसान हो जाता है, और यही रीज़न रहता है बलूची क्षेत्र के अंदर में कृषि और पशुओं के आरंभ का। मेहरगढ़ पुरास्थल की अगर हम बात करें तो एक महत्वपूर्ण क्षेत्र के तौर पर हम जानते हैं, क्योंकि सबसे पहला कृषि की शुरुआत यहीं पर हुई, ठीक है। मेहरगढ़ जिन फसलों की खेती की जाती थी मेहरगढ़ के अंदर में, उसमें जौ की दो किस्में देखने के लिए मिलती हैं, गेहूं की तीन किस्में देखने के लिए मिलती हैं। इनकी तीन किस्मों, अलग अलग तीन किस्मों की गेहूं की खेती की जाती थी, जो कि दो अलग अलग किस्मों की खेती की जाती थी।
अलूचा और खजूर, ठीक है, अलूचा और खजूर के जले हुए बीज भी यहाँ पर मिले, इन बस्तियों से प्राप्त हुए हैं, जिससे हमें ये भी पता चलता है कि यहाँ पर इनका भी उपभोग किया जाता होगा, इनका उपयोग या उपभोग किया जाता होगा। यहाँ पूर्व मृतभांडों के अंदर में जो बस्तियां मिली हैं, मृतभांड बस्तियां मिली हैं, यहाँ इसकी शुरुआत अगर देखोगे तो 6000 ईसा पूर्व के आसपास का निर्धारण किया जाता है। धीरे धीरे जैसे जैसे बस्तियों का निर्माण क्या होगा किया गया होगा तो 6000 ईसा पूर्व के आसपास का टाइम पीरियड माना गया कि यहाँ पे बस्तियों के प्रमाण मिले हैं, कि बस्तियों के साक्ष्य रहे होंगे। और 8000 ईसा पूर्व का टाइम माना गया जहाँ पे कृषि की शुरुआत रही होगी, ठीक है। कांची के मैदानों के अंदर में देखोगे तो मवेशी और भेड़ पालन अथवा गेहूं जो जैसी खेती का स्वतंत्र अधिकेंद्र के तौर पे देखा गया। जो कांची के मैदान थे, कांची का मैदान कहाँ था? तो बलूचिस्तान के अंदर में। तो कांची के जो मैदान थे वहाँ पे मवेशी और भेड़ पालन जैसी चीजें की जाती होंगी। अब देखो भेड़ पालन या मवेशी पालन ना हमेशा ना ज़्यादातर जगहों पे देखा जाता है, जो समतल भूमि होती है वहाँ पे करना आसान रहता है, ठीक है। जहाँ पर जो भोजन की उपलब्धता है ना, जो घास की उपलब्धता है या जो भी जो जानवर पाल रखा है, जो जानवर जो खाता है उसकी उपलब्धता अगर अच्छी मात्रा में है ना तो वहाँ पर ही उसका पालन किया जाता है। अगर मान लो आप सहारा रेगिस्तान में चले गए और भेड़ बकरी गाय लेकर चले गए तो क्या वहाँ पे वो जीवित रह सकता है? नहीं रह सकता, क्योंकि वहाँ पे घासों की उपलब्धता नहीं है, उस तरह का इन्वायरमेंट नहीं है। तो मेन चीज़ जो कांची के मैदान थे ना वहाँ पे सबसे ज़्यादा गेहूँ और जौ की खेती होती थी, ठीक है। और वो मैदानी क्षेत्र होने के कारण से वहाँ पे स्वतंत्रता था कि अपने तरीके से वो अपनी खेती कर सकते थे। और इन मैदानी क्षेत्रों के अंदर में भेड़ और मवेशी जैसे पालन करना आसान था, अपने तरीके से उनका पालन किया जा सकता। चलिए नेक्स्ट स्लाइड की ओर चलते हैं। साथ ही साथ मैं आप सभी जो भी व्यूवर हैं उनसे रिक्वेस्ट भी करूंगा कि आपके स्क्रीन पे नीचे में एक लिंक नंबर बना आ रहा होगा, ठीक है, वो मेरा नंबर है विश्वजीत के नाम से। तो अगर आप चाहें तो कुछ डोनेट कर सकते हैं, हमें उससे बहुत हेल्प मिलेगी, क्योंकि काफ़ी जगह हम तकनीकी तौर पे सक्ष असक्षम है वीडियो को बनाने में। तो अगर आप मदद करते हो तो हम अपने आप को इम्प्रूव कर पाएंगे और आपके एक एक छोटी छोटी हेल्प से बहुत मदद मिल सकती है। आप पाँच दस पंद्रह पचास पाँच सौ कुछ भी जो भी आपका बन सके उतना दे सकते हो, कोई ज़बरदस्ती किसी स्टूडेंट के साथ में रहेगा नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम बात करें तो किसी तरह का मेहरगढ़ के अंदर में द्वितीय चरण के अंदर में ताम्र पाषाण सूचक यहाँ पे हमें देखने के लिए मिलता है। ताम्र पाषाण का उपयोग धीरे धीरे बढ़ चुका था और जिसके अंदर में आप देखोगे ना तो गेहूं जो की खेती के साथ साथ में कपास की खेती के भी हमें साक्ष्य मेहरगढ़ के अंदर में देखने के लिए मिल जाते हैं। हड़प्पा निवासियों ने गेहूं जो कपास की खेती का ज्ञान मेहरगढ़ के प्रारंभिक पूर्वजों से प्राप्त किया होगा ये माना जाता है। जैसे हड़प्पा सभ्यता के अंदर में भी कृषि से रिलेटेड काफ़ी सारे प्रमाण मिला, तो ये मानकर चलते कि सबसे पहले जो खेती का शुरुआत वो मेहरगढ़ के अंदर में आठ हज़ार ईसा पूर्व के अंदर में हुआ। तो जो हड़प्पा के अंदर में कृषि का प्रमाण मिला होगा वो मेहरगढ़ के पूर्वजों के द्वारा ही दिया गया होगा, ये मानकर चला जाता है। कृषि और पशुपालन का कार्य भारतीय उपमहाद्वीप की ओर से पश्चिम एशिया में फैला, ये भी देखा गया। जो कृषि और पशुपालन का ना जो धीरे धीरे विस्तार हुआ वो भारतीय भारतीय उपमहाद्वीप में कहाँ से आया, तो पश्चिम एशिया से आया, जो मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताया था।
प्राचीन कृषि के प्रमाण को अगर आप देखोगे तो कश्मीर क्षेत्र के अंदर में प्राप्त होते हैं। जो आज का जो प्राचीन कृषि प्रमाण है, जो पौराणिक कृषि प्रमाण था, वो कश्मीरी क्षेत्र से भारत के अंदर में एंटर करते हुए में देखने के लिए मिलता है। यहाँ महत्वपूर्ण पुरास्थल बुर्जहोम और गुफकरकाल है, जहाँ से कृषि के साक्ष्य में देखने के लिए मिलते हैं। इन स्थलों से इन स्थलों के प्रथम चरण में अखेट संग्रहण समाज की पुष्टि होती है। जो स्टार्टिंग चरण था ना, जैसे चरण में बांटा गया, मनुष्य का जो विकास था ना चरणों में हुआ, ऐसा नहीं था अचानक से विकसित हो गया, अचानक से आपके पास नोटिफिकेशन आया कि भैया आपका जो सॉफ्टवेयर है अपडेट कर रहे हैं, अपडेट कर लीजिए, ऐसा नहीं था, चरणों के अंदर में हुआ। तो जैसे पहले चरण की अगर आप बात करते हो तो उस चरण के अंदर में जो मानव था ना पूरी तरह से शिकार और संग्रहण के तौर पर अपना जीवन व्यतीत करता था। शिकार करता था, बड़े जानवरों का, छोटे जानवरों का शिकार करता था और संग्रहण करता था। संग्रहण क्या करता था, कंदमूल के फल इकट्ठा करता था, उसके बेसिस पे ही वो अपना जीवन व्यापन करता था। तो प्रथम चरण के तौर पे देखा गया। और जितने भी जगह पर कृषि की शुरुआत हुई है तो वो स्थल ना एक तरह से अखेटन और संग्रहण समाज का प्रथम चरण के तौर पर जाना जाता है, प्रथम चरण के तौर पर उसको आइडेंटिफाई किया गया है। बुर्ज होम के अंदर में कृषि का जो साक्ष्य है वो स्पष्ट नहीं मिलता है। जो बुर्ज होम है कश्मीर के अंदर में, इसके अंदर में आपको कृषि से रिलेटेड साक्ष्य स्पष्ट तौर पर नहीं मिलता है। पर गुफर काल के अंदर आप देखोगे तो वहाँ पे प्रथम चरण के अंदर में मसूर, अहर, अरहर, गेहूं और जो जैसे जले हुए अन्न के कण प्राप्त हुए हैं, जिससे हमें ये समझ में आता है कि इस क्षेत्र के अंदर में गुफर काल के अंदर में यहाँ पे कृषि किया जाता होगा, यहाँ पे अनाज की उपलब्धता हमें जले हुए बीजों का प्रमाण के तौर पर देखने के लिए मिलती है। पशुओं की हड्डियां भी यहाँ पर मिलती हैं। गुफर काल के द्वितीय और द्वितीय और तृतीय चरण के अंदर में देखोगे तो वनस्पति कृषिकरण के पाले गए जानवरों के साक्ष्य मिलते हैं। ठीक है, किस तरह से वनस्पति और कृषिकरण किया जाता होगा, कृषि की शुरुआत किस तरह से रही होगी, किस तरह से निर्भरता रही होगी, लोगों के पास में किस तरह का नॉलेज रहा होगा, ये आपको सेकंड और थर्ड स्टेज के गुफर काल के अंदर में आपको देखने के लिए मिल जाता है। ये गुफर काल क्या है, गुफर गुफकराल क्या है, तो ये जगह का नाम है गुफर गुफकराल, कराल, हाँ गुफकराल। ठीक है, तो ये थोड़ा सा ना अलग अलग वर्ड है क्योंकि कश्मीरी वर्ड है तो थोड़ा सा इसको अंडरस्टैंड करना। ठीक है, नेक्स्ट स्लाइड की ओर चलते हैं। नेक्स्ट स्लाइड की बात करें तो बेलन घाटी के अंदर में आप देखोगे तो नवपाषाणकालीन जो किसानों का उदय हुआ, भारत में सबसे प्रारंभिक चावल उगाने वाले समुदाय के तौर पे इनका माना माना जाता है। ठीक है, क्योंकि बेलन घाटी के अंदर में ही चावल की खेती सबसे पहले हुई थी। ठीक है, यह मत अधिकतर विद्वानों का मान्य नहीं है। देखो अब कुछ ही विद्वान यहाँ पे मतभेद के तौर पे देखने के लिए मिलता है। कुछ जो विद्वान है वो मानते हैं कि सबसे प्रारंभिक चावल उगाने वाले समुदाय जो है बेलन घाटी का है, पर कुछ जो विद्वान है वो नहीं मानते। कुछ विद्वान मानते कि मेहरगढ़ का जो कृषि प्रमाण मिला वो सबसे ज़्यादा पौराणिक था, तो यहीं पर सबसे पहले हुआ होगा, या चावल की खेती कहीं और हुई होगी। पर बेलन घाटी को लेकर कुछ विद्वानों के अंदर में मतभेद देखने के लिए मिलता है। स्टार्टिंग वाले मैंने पॉइंट में भी बताया था कि किस तरीके से जैसे नवपाषाण काल को क्रांतिकारी काल के तौर पर देखा जाता है, तो कुछ विद्वानों का मानना है कि क्रांतिकारी काल है, पर वहीं पे कुछ विद्वान इसको डिनाई करते हैं। तो यहाँ पे मतभेद का जो भी टॉपिक आप पढ़ते हो ना हिस्ट्री के अंदर में, कहीं ना कहीं मतभेद आपको इतिहासकारों के अंदर में देखने के लिए मिलेगा ही मिलेगा।
संग्रहण अर्थव्यवस्था से कृषि अर्थव्यवस्था का संक्रमण, ठीक है, संग्रहण और आ, मतलब जो किस तरह से ना संक्रमण हुआ कृषि अर्थव्यवस्था के अंदर में, इस क्षेत्र का स्पष्ट साक्ष्य भी यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलता है। संक्रमण का मतलब क्या होता है कि किस तरीके से फैलाव हुआ। अब सबसे पहले तो मेहरगढ़ के अंदर में कृषि का प्रमाण मिला ना, पर मेहरगढ़ के बाद में आपको बेलन घाटी के अंदर भी मिलता है, ठीक है, उसके बाद हड़प्पा के अंदर में मिलता है। बाकी धीरे धीरे पूरे भारत के अंदर में किस तरह से फैलाव हुआ, किस तरह से संक्रमण हुआ, इसके बारे में हम बात करते हैं। संक्रमण तो यहाँ पे कोरोना वायरस की बात नहीं करेंगे, किस तरह से बीमार पड़ेगा इसके बारे में नहीं, किस तरह से जो तकनीकी तौर पे या जो ज्ञान के तौर पे ना, बुद्धि के तौर पे विस्तार हुआ, किस तरह से खेती किया जा सकता है, यहाँ पे इस तरीके से हो रहा तो यहाँ पे भी हम कर सकते हैं, इसके बारे में हम बात करते हैं। निचली मध्य घाटी के अंदर में आप देखोगे तो व्यवस्थित पुरा स्थल चिरांद चिराद चेचर सेनु आर सेनुआर आदि क्षेत्र के अंदर में प्राचीन कृषि कार्य के साक्ष्य मिलते हैं, ठीक है। ये जो स्थल है ना, यहाँ पे प्राचीन कृषि से रिलेटेड कई सारे प्रमाण मिले, साक्ष्य मिले, इसके बारे में हम बात करते हैं। यहाँ के किसान जो थे चावल, जौ, मटर, मसूर और कुछ मोटे अनाज की खेती करते थे। दक्षिण भारत के नौपाषाणकालीन किसानों द्वारा जिन फसलों की खेती की जाती थी वो गेहूं, कुथ, कुल्थी और मूंग के में प्रमुख अनाज के तौर पे थे। कुल्थी क्या होता है, तो यहाँ पे पथरी के अंदर में कई बार उपयोग किया जाता है, एक तरह से दलिहन पदार्थ होता है तो उसको कुल्थी कहते हैं। तो इसका यहाँ पे प्रमाण के तौर पे हमें देखने के लिए मिल जाता है। तो दक्षिण दक्षिण भारत के नवपाषाण काल के अंदर में किसानों द्वारा इन फसलों की खेती की जाती थी। दक्षिण भारत के किस क्षेत्र के किसी क्षेत्र के अंदर में चावल का प्रमाण हमें देखने के लिए नहीं मिलता है, ठीक है। दक्षिण भारत के अंदर में सबसे ज़्यादा चावल, सबसे कम चावल उगाए जाते हैं और यहाँ पे चावल से रिलेटेड प्रमाण भी प्राचीन काल के अंदर में देखने के लिए नहीं मिलता है। यहाँ खजूर उगाया जाता था, नारियल उगाया जाता था, तो खजूर को यहाँ पे प्रमाण में देखने के लिए मिलता है। ऐसा प्रतीत होता है कि यहाँ के जो नौपाषाण के दौरान में जो सोपाना सोपान कृषि था वो महत्वपूर्ण विशेषता रही होगी। सोपान कृषि महत्वपूर्ण विशेषता के तौर पे देखा जाता है। इसका उपयोग छोटे छोटे खेत बनाने के लिए किया जाता था। अब देखो जो दक्षिण भारत का हिस्सा था ना, पठार वाला हिस्सा देखने को मिलता है, उबड़ खाबड़ वाला हिस्सा देखने को मिलता है, तो सोपान कृषि के मदद से ना यहाँ पे कृषि की जाती थी। सोपान कृषि मतलब क्या कि छोटे छोटे पार्ट्स में ना खेतों को डिवाइड कर दिया जाता था, उसके मदद से यहाँ पे कृषि की जाती थी। इसके बारे में हम बात करते हैं, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे हमारा ये खत्म होता है वीडियो आज का, और मैं उम्मीद करता हूँ ये वाला जो लेसन है आपका M A M A history M H I zero eight का आपको समझ में आया होगा। ये पार्ट टू था। पार्ट वन की वीडियो तो मैं ऑलरेडी काफ़ी समय पहले करवा चुका हूँ, अगर अभी तक आपने पार्ट वन की वीडियो नहीं देखी है तो रिक्वेस्ट करूँगा कि पार्ट वन की वीडियो जरूर जाकर देखें और हमारा The E Nub जो चैनल है उसको सब्सक्राइब जरूर करें। आपके एक एक लाइक शेयर सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलेगा कि हम और अच्छे से पढ़ा सकें और आगे बढ़ सकें आपके साथ में। साथ ही साथ नीचे में आपको एक लाइन दिख रहा होगा जहाँ पे मेरा फ़ोन नंबर है, मेरे नाम से ही है, विश्वजीत के नाम से। आप उस पर फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम जो भी आप कर सको, जो इसमें भी आप सक्षम हो, आप डोनेट कर सकते हो। और आप जितना भी अमाउंट डालोगे उतना अमाउंट हम अपनी तरफ से मिलाएंगे और तकनीकी तौर पे अपने आप को सक्षम बनाने की कोशिश करेंगे जिससे हम रेगुलर वीडियो डाल सकें, इतना गैप ना आए, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट्स कंप्लेन कर रहे होते हैं कि सर वीडियो नहीं आ रही, एग्जाम है, तो इसको भी हम सॉल्व आउट करने की कोशिश करेंगे। बट उम्मीद है आप सबसे कि आप इसकी मदद करेंगे और कोई ज़बरदस्ती नहीं कि आपको बहुत सारा देना है, जितना आप दे सकते हो, जितना आप सक्षम हो, और आप उसको ज़रूर करें जिससे हमें मदद मिले और हम उसको आगे बढ़ सकें इसके साथ में।
साथ ही साथ हमारे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें। यहाँ वीडियो एंड करते हैं। अगर आपके मन में कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो आज के लेसन से रिगार्डिंग में, तो आप यहाँ पे क्वेश्चन अपना कर सकते हो। मिलते हैं अगली क्लास के अंदर में। Bye bye, take care all.